बॉलीवुड एक्टर एजाज खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने देर रात गिरफ्तार कर लिया और ऐसे में एन आई ए को शक है कि एजाज खान ड्रग लॉर्ड फारूक बटाटा और उसके बेटे शादाब बटाटा के साथ काम करता है और ऐसे में ड्रग सिंडिकेट का हिस्सा है। तो यहाँ एजाज से कल N C B ने घंटों पूछताछ की और इसी के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। और ऐसे ही इससे पहले N C B ने ड्रग लॉर्ड फारूक बटाटा से करीब आठ घंटे तक पूछताछ की और फिर जाने दिया। तो यहाँ फारूक के बेटे शादाब को पिछले हफ्ते ही N C B ने एक छापेमारी के दौरान गिरफ्तार किया था और उसके पास से करीब दो करोड़ रुपए की ड्रग्स की खेप बरामद की थी। और इसी के साथ शादाब से पूछताछ के दौरान कई सेलिब्रिटी के नाम सामने आए थे। तो यहाँ बॉलीवुड एक्टर एजाज खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने देर रात गिरफ्तार किया। इस बीच एन आई ए को शक है कि एजाज खान ड्रग लॉर्ड फारूक बटाटा और उसके बेटे शादाब बटाटा के साथ काम करता है। और इसी के साथ एजाज से कल N C B ने घंटों पूछताछ की और इसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। और इससे पहले आपको ये भी बता दें कि N C B ने ड्रग लॉर्ड फारूक बटाटा से करीब आठ घंटे तक पूछताछ की और फिर जाने दिया। तो यहाँ फारूक के बेटे शादाब को पिछले हफ्ते ही N C B ने एक छापेमारी के दौरान गिरफ्तार किया था। तो यहाँ फारूक बटाटा से आठ घंटे तक पूछताछ चली और इस बीच ये तस्वीरों में ही साफ जाहिर हो रहा है। और यहाँ ड्रग्स केस में N C B के एक्टर एजाज खान को गिरफ्तार कर लिया गया है।
देश दुनिया की खबरों के लिए Anb News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।